गुड मॉर्निंग बच्चों, आज के वीडियो में हम वो न्यूमेरिकल्स करेंगे जो कुछ बच्चों की प्रॉब्लम है, उनसे बन नहीं रहे हैं। ठीक है? तो हम one by one question solve करेंगे जो प्रॉब्लम से रिलेटेड है बच्चों की। तो फ़र्स्ट ये जो क्वेश्चन है ए बी सी जो आपको दिया था, कल मैंने क्वेश्चन नंबर वन दिया था ए बी सी ये तीन पार्टनर हैं, उनका रेशियो है three ratio two ratio one है। दे एडमिट डी डी आ रहा है कितने शेयर के लिए? Ten percent of profit calculate new profit sharing ratio A B C तीन पार्टनर है, उनका रेशियो कितना है? Three ratio two ratio one है। ये क्वेश्चन दिया हुआ है। और न्यू पार्टनर कौन है? डी आ रहा है कितने शेयर के लिए? Ten percent of profit calculate new profit sharing ratio सबसे पहले तो क्वेश्चन समझ में आ गया। मेन बात क्या है? आप लोगों को अपॉन में नहीं दिया है। ठीक है परसेंटेज में दे दिए तो आप कंफ्यूज हो गए। एकदम सिंपल है टेन परसेंट मतलब क्या होता है? टेन अपॉन हंड्रेड ठीक है, ये टेन परसेंट को हम क्या कर देंगे? टेन परसेंट है ना टेन अपॉन हंड्रेड ये ज़ीरो से ज़ीरो कट गया वन अपॉन टेन था गया। लो, आप उसमें आ गया अपॉन में आ गया। ठीक है तो सबसे पहले हमने लिख लिया आ, पहले इस तरीके से आप जमा लिया कीजिए तो आपको इजी हो जाएगा। बार बार क्वेश्चन देखने की ज़रूरत नहीं कि ओल्ड पार्टनर कौन है? ए बी सी है। ठीक है? जो क्वेश्चन में दिया ओल्ड पार्टनर कौन है? ए बी सी उठा के लिख दिया। फिर उनका रेशियो कितना है? Three ratio two ratio one इनको प्लस किया तो कितना आया? सिक्स आया। फिर न्यू पार्टनर कौन है? डी डी है, उसका कितना? टेन परसेंट तो टेन परसेंट मीन्स क्या होता है? टेन अपॉन हंड्रेड ये ज़ीरो ज़ीरो कट गया वन अपॉन टेन आ गया। और कैलकुलेट क्या करना है हमको इस क्वेश्चन में? कैलकुलेट क्या करना? न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ठीक है? क्या कैलकुलेट करना? न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ठीक है? तो सबसे पहले मैंने फ़र्स्ट वाली कंडीशन बताई थी कि आपको मैंने ये बताई थी जब क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं है, बस ओल्ड रेशियो दिया हो और हमें ओल्ड रेशियो दिया हो और हमें क्या क्या दिया हो कि न्यू पार्टनर का शेयर दिया हो तो हम कौन सी अनचेंज वाली कंडीशन जो फ़र्स्ट केस समझाया था बिल्कुल वैसे ही करना है। सबसे पहले तो हमने क्या मान लिया कि प्रॉफिट कितना है, वन मान लिया। ठीक है? फ़र्स्ट केस किया था ना, प्रॉफिट हमने वन मान लिया। अब प्रॉफिट अगर वन है तो सी को कितना मिल रहा है? वन अपॉन टेन मिल रहा है। टेन परसेंट यानी वन अपॉन कैंसिल किया तो वन अपॉन टेन आ गया ना। तो वन जो प्रॉफिट वन है उसमें से उसको कितना मिल रहा है? वन अपॉन टेन मिल रहा है। ये कोई, ये दिया ना? They admit D for ten percent of profit ten percent मिल रहा है उसको प्रॉफिट का। तो प्रॉफिट कितना है? वन है तो उसका टेन परसेंट यानी वन अपॉन टेन हो गया, निकाल लिया था हमने, वन अपॉन टेन किया तो ये वन अपॉन टेन आ गया, वन से वन का मल्टीप्लाई किया और टेन आ गया। अब जब टोटल प्रॉफिट हमारा let the profit let the total profit आना चाहिए।
टोटल प्रॉफिट टोटल प्रॉफिट क्या है? वन है। तो इसका वन अपॉइंट टेन आ गया। तो बाकी का जो बचा प्रॉफिट किसको मिलेगा? बाकी के पार्टनर को। ए बी एंड सी को मिलेगा डिस्ट्रीब्यूट होगा। और किस रेशियो में? कुछ नहीं दिया तो क्या प्रीवियस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा? Three ratio two ratio one में डिस्ट्रीब्यूट होगा। रिमेनिंग आपको खुद मालूम है कि अगर रिमेनिंग बचा हुआ प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? टोटल प्रॉफिट जो भी था, उसमें से डी का जो हिस्सा दे दिया हमने, वो माइनस कर देंगे। समझ में आया? टोटल प्रॉफिट में से डी को हमने दे चुके हैं ना, डी को, डी ने ले लिया तो बाकी का जो बचा वो क्या हो जाएगा? रिमेनिंग प्रॉफिट। वन में से वन अपॉइंट टेन माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? Nine upon ten. LCM ले लेना आप, ठीक है? और नहीं तो टेन लिखा और उससे एक कम, ये आ गया नाइन अपॉइंट टेन। और फिर उसके बाद अब ये रिमेनिंग प्रॉफिट आ रहा, बचे हुए प्रॉफिट का ए को कितना मिलेगा? बचे हुए प्रॉफिट कितना है? Nine upon ten. Nine upon ten जो बचा हुआ प्रॉफिट थ्री सिक्स कौन लेगा? ए। फिर नाइन बचे हुए प्रॉफिट का नाइन अपॉन टेन का बी कितना लेगा? टू अपॉन सिक्स, ठीक है? और सी जो सी है सी है वो कितना लेगा? नाइन अपॉन टेन का वन अपॉन सिक्स, ये दिया है क्वेश्चन में वन अपॉन सिक्स, ठीक है? तो कितना आ गया? नाइन अपॉन सिक्सटी। समझ में आया? आया कि नहीं समझ में? सबसे पहले हमने इस क्वेश्चन में क्या करा? टोटल प्रॉफिट लिख दिया। टोटल प्रॉफिट कितना है? वन है। तो सी का शेयर कितना, सी सी का शेयर कितना? अब भी निकाला ten percent ten upon hundred, तो हमने कैंसिल किया तो कितना है? वन अपॉन टेन आया, ये लिखा। तो वन अपॉन टेन इसको मिल गया, टोटल प्रॉफिट में से वन अपॉन टेन इसको मिल गया, तो बाकी का बचा किसको मिलेगा? ए बी सी में डिस्ट्रीब्यूट होगा। किस रेशियो में? कुछ भी नहीं दिया है, तो किसमें? प्रीवियस रेशियो में, जो पुराने रेशियो थे three ratio two ratio one में। तो टोटल प्रॉफिट में से डी का हिस्सा माइनस कर दिया तो ये क्या गया? रिमेनिंग प्रॉफिट आ गया नाइन अपॉन टेन। अब ये रिमेनिंग प्रॉफिट जो रहेगा नाइन अपॉन टेन वो इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा three upon six, two upon six और क्या वन अपॉन सिक्स। ये आ गया हमारे को तीनों का। आप ये देखिए ध्यान रखना, ये कट रहा है लेकिन आप यहाँ नहीं काटना। अगर यहाँ यहीं आप जैसे जो जो कट रहा हम काट देते हैं तो फिर गड़बड़ी हो जाती है। आप हमेशा पूरा होने के बाद फिर जब हम जमा देते हैं सबको और ऐसे नीचे लिख देते हैं सबको, सब कटेंगे तब काटेंगे, जब सब सब कटेंगे तब काटेंगे, ठीक है। तो ये हमारा इतना आ गया था। अब हमने लिखा new profit sharing ratio A B C and D तीनों का। तो ए का कितना था? टू अपॉन सिक्सटी, बी का एट एटीन अपॉन सिक्सटी और सी का नाइन अपॉन सिक्सटी, ये लिख दिया हमने। और डी का हमने निकाल लिया था वन अपॉन टेन। अब देखिए सबके डिनोमिनेटर इक्वल आ रहे हैं, इसका डिनोमिनेटर इक्वल नहीं आ रहा है, तो हम डिनोमिनेटर इक्वल करते हैं ना लास्ट में, तो डिनोमिनेटर कैसे इक्वल करेंगे? सिक्सटी आना चाहिए, तो टेन सिक्स ज़ा सिक्सटी, तो सिक्स का नीचे मल्टीप्लाई होगा तो ऊपर भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो अब आ गया ट्वेंटी सेवन, एटीन, नाइन और सिक्स, ये तीनों के आ गए। अब ये बताइए कि ये तीनों एक ही टेबल में आते हैं ना, थ्री के टेबल में, थ्री टू जा सिक्स थ्री जा नाइन, थ्री सिक्स एटीन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन आ गया। Nine nine ratio six ratio three ratio two. अब इसका अगर हमको इस, इसका हम अगर हमको सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालने को कहा तो हम sacrificing ratio old share minus new share हम कर सकते हैं, लेकिन है ना जब अनचेंज वाली जिसमें को, जिसमें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी हो तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, फर्स्ट वाली कंडीशन जो बताई थी तो इसमें सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालने की ज़रूरत नहीं, बस आप क्या न्यू पार्टनर का हिस्सा हटाइए, बाकी क्या हो जाएगा सेक्रीफाइसिंग रेशियो, ठीक है। और आप फॉर्मूला भी लगाएंगे तब भी यही आंसर आएगा, चाहे तो आप चेक करके देख लीजिए। Thank you.